हेलो फ्रेंड्स, तो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि यूपी लेखपाल जो आपका एग्ज़ाम हुआ था इकतीस जुलाई को, क्या उसका पेपर री एग्ज़ाम होगा या भर्ती रद्द होगी। इन सब बातों पर हम लोग तर्क से एक एक बातों को अच्छे से समझेंगे। आज का जो ब्रेकिंग न्यूज़ है यूपी ट्रिपल एस सी लेखपाल की, वो सभी चैनल छोटे हों या बड़े, सभी लोग अपना अपना अपडेट दे रहे हैं। तो मैं भी आपको बताना चाहूँगा कि जो अभ्यर्थी लेखपाल का पेपर दिए थे, ये वीडियो उन उन लोगों के लिए है। देखिए, अभी तक ऑफिशियली ऐसा कोई अपडेट नहीं आया है यूपी ट्रिपल एस सी के द्वारा कि पेपर रद्द हो गया है या रद्द हो जाएगा। अभी तक तो यूपी ट्रिपल एस सी आयोग ने माना ही नहीं है कि लेखपाल में कोई धांधली हुई है या नहीं हुई है। यूपी ट्रिपल एस सी आयोग का मानना था कि जो भी एग्ज़ाम में कुछ गड़बड़ियाँ पाई गई थी उसके लिए यूपी ट्रिपल एस सी ने कार्रवाई की थी, लेकिन उसके बाद एसटीएफ लगातार, जो यूपी की एसटीएफ टीम है, स्पेशल टास्क फोर्स की टीम है, वो लगातार काम कर रही है। जिस प्रकार से यूपीएसआई में उसने बहुत सारे अभ्यर्थियों को पकड़ा था, फिर बाद में भर्ती कोर्ट गई थी, कोर्ट के बाद कुछ नहीं हुआ और भर्ती जो है फिर मेडिकल के लिए उसका नोटिफिकेशन आ गया है। सेम वही प्रक्रिया जो है लेखपाल भर्ती में है, लेकिन लेखपाल भर्ती जो है ये आपका ऑफलाइन एग्जाम है, ये भर्ती आपका ऑफलाइन एग्जाम है, ठीक है। और यूपीएसआई की प्रक्रिया जो थी वो ऑनलाइन थी, तो उसमें जो सबूत थे वो तो ऑनलाइन थे, वो तो कोर्ट चाहता तो उस भर्ती को तुरंत निरस्त कर सकता था, जो कि लगभग नौ हज़ार पंचानवे सौ सीट था यूपीएसआई में, लेकिन उस भर्ती को निरस्त नहीं किया गया, कोर्ट ने भी नहीं किया, फिर एसटीएफ ने जो पकड़ा था उसका भी कुछ नहीं हुआ, क्योंकि गवर्नमेंट नहीं चाहती थी कि उसका जो है किरकिरी हो। अगर हम बात करते हैं अभी प्रीवियस में, इसी साल तेईस जनवरी 2022 को यूपी टेट का पेपर हुआ था, और यूपी टेट का पेपर दो मीटिंग में होता है, प्राइमरी और जूनियर। लेकिन सरकार ने प्राइमरी मीटिंग का पेपर चल ही रहा था कि तभी जो है मंत्री जी अनाउंस करते हैं कि जो है पेपर लीक हो गया है, इस वजह से परीक्षा को निरस्त कर दिया जाता है। लेकिन क्या आपको पता है कि यूपी टेट से कोई नौकरी नहीं मिलने वाली थी। यूपी टेट पिछली चार 2017 से वैकेंसी नहीं आई है, 18 में 17 बैच वाले जो हैं उसके बाद वैकेंसी नहीं आई, 18 में आई थी सुपर टेट उनहत्तर हज़ार, उसके बाद वैकेंसी नहीं आई है। सरकार ने यूपी टेट का पेपर बिना सोचे समझे तुरंत निरस्त कर दिया, जो कि उससे कोई फ़ायदा या नुकसान किसी का नहीं था यूपी टेट से, लेकिन फ़ायदा या नुकसान एसआई वाली भर्ती में था। बहुत से गरीब बच्चे जो पढ़ाई कर रहे हैं, इलाहाबाद, लखनऊ, गाजियाबाद, नोएडा, कानपुर, बाहर जा जा के पढ़ाई करते हैं और जॉब भी करते हैं प्राइवेट में, उनके दिल से पूछिए क्या उनके दिल पे क्या बीतती है। यूपीएसआई में मेरे बहुत रिलेटिव्स ने पेपर दिया था, बहुत सारे दोस्त हैं, बहुत सीनियर लोग हैं जो पेपर दिए थे, उनके कट ऑफ से एक नंबर किसी के पॉइंट में सब दौड़ किए, अपना सब कुछ कागज़ पत्र रेडी करके बैठे थे, इंतज़ार में आस लगाए थे कि यूपी दरोगा में उनका सिलेक्शन होगा, लेकिन नहीं हुआ। तो ये भर्ती जो लेखपाल वाली है सेम दरोगा के पैटर्न पे चल रही है अभी तक।
ठीक है, उसका मेडिकल नोटिफिकेशन भी आ गया है, उसकी मेडिकल की डेट वगैरह भी आने वाली है, तो उसमें कुछ नहीं होगा, कोर्ट से क्लीन चिट भी मिल गया है यूपीएसआई के लिए। अब बात कर लेते हैं लेखपाल में क्या होगा। अब क्या लेखपाल की पर, जो परीक्षा है वो रद्द हो जाएगी? तो देखिए, आज ये दैनिक जागरण में जो खबर निकली है, क्योंकि उत्तर प्रदेश का ये राष्ट्रीय संस्करण का पेपर है और भारत का ये पेपर है दैनिक जागरण, तो उसने जो छापा है तो सही छापा होगा, उसमें कोई दो राय नहीं है। पेपर में जैसा अभी तक था, हल्ला हो रहा था कि धांधली हुई कितनी हुई थी, लेकिन किसी को कुछ नहीं पता था क्योंकि 21 लोग ही इसके पहले जो है गिरफ्तार हुए थे। अब एसटीएफ ने उन्हीं 21 लोगों को मोहरा बनाया और 21 लोगों से जब टॉर्चर किया, उनसे पूछा, पूरा प्रोसेस कई दिनों से काम इस पे एसटीएफ कर रही थी, स्पेशल टास्क फोर्स। तो एसटीएफ ने किया था साल्वर गिरोह का भंडाफोड़, पेपर लीक का शक था, यूपी अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को भेजी गई रिपोर्ट, मांगा ब्यौरा। ठीक है, ये हेडलाइंस है। और लेखपाल भर्ती परीक्षा में बैठे पंद्रह हज़ार संदिग्ध। अभी एसटीएफ का मानना है कि देखिए, क्या उनके जो पकड़े हैं उन्होंने 21 लोगों को, उनमें से जो एडमिट कार्ड मिले हैं उनके फ़ोन्स में, व्हाट्सएप में, गैलरी में, पंद्रह हज़ार नहीं है, लेकिन एसटीएफ का मानना है, वो कोई गिन के इतना नहीं गिनता बैठता पंद्रह हज़ार एडमिट कार्ड एक नहीं, लेकिन एसटीएफ का मानना है कि लगभग नियर अबाउट पंद्रह हज़ार के आसपास हो सकते हैं। वो तेरह चौदह भी हो सकते हैं, वो अट्ठारह भी हो सकते हैं, लेकिन अभी एग्जैक्ट डाटा एसटीएफ ने नहीं दिया। लगभग मतलब संदिग्ध पंद्रह हज़ार के आसपास लोग हैं। तो वैकेंसी तो आपकी आठ हज़ार पचासी है और संदिग्ध हैं पंद्रह हज़ार, तो इसके दो गुना, तो कट ऑफ पे क्या इसका असर पड़ेगा? देखिए, इसमें जो मेरा सजेशन है, जहाँ तक मैं सोच पा रहा हूँ, अभी तक मैंने जितना पेपर दिया है, मेरे हिसाब से लगता है कि मान लीजिए अगर पंद्रह हज़ार लोग संदिग्ध थे और ये पकड़े जाते हैं, तो जो मेरा सुझाव है वो मैं यही कहूँगा, ये मेरा निजी विचार है, ये आप लोग का भी अपना विचार होगा तो आप लोग अपने विचार को कमेंट्स में कर सकते हैं। मेरा सुझाव ये तक अभी तक मतलब ये मैं सोच पा रहा हूँ कि लेखपाल में भर्ती हुई ये पंद्रह हज़ार लोग पकड़े गए। अगर एसटीएफ ने ये मान लिया है कि पंद्रह हज़ार लोग पकड़े गए थे, सभी जगह कैमरा लगा था, ठीक है, सभी लोग को पकड़े, कहाँ धांधली हुई है, और जो इक्कीस लोगों को गिरफ्तार हुई है एसटीएफ ने किया है, उन लोगों से पूछे कि भाई किस किस से पैसे तुमने लिए हैं, वो तो बता ही दे रहे हैं, पूरा भंडाफोड़ कर ही दिए हैं कि पंद्रह हज़ार पंद्रह हज़ार लोग पकड़े गए हैं, मतलब पंद्रह हज़ार का एडमिट कार्ड उनके पास है लगभग। तो भाई पंद्रह हज़ार का एडमिट कार्ड पब्लिश कर दो, एसटीएफ को सौंप दो। अब एसटीएफ ने वो जो एडमिट कार्ड है उसकी रिपोर्ट जो है वो आयोग को देगा। अब यूपी ट्रिपल एस सी आयोग के पास एसटीएफ ने अपना जो जो भी दस्तावेज वगैरह है भेज दिया और पूरी डिटेल मांगी है कि अब जो है उनका नाम, पता, गांव, घर कहाँ है वो बताया जाए, ताकि जो उनसे मिला जाए, उनको अरेस्ट किया जाए और फिर जो है उनके ओ एम आर सीट जो स्कैनिंग का काम अभी चल रहा है वहीं से उनका ओ एम आर जो है होल्ड कर दिया जाए, मतलब जो है उनको पकड़ लिया जाए, उनको रिव्यू में डाल दिया जाए और उनके ओएमआर की चेकिंग नहीं होगी। तो अगर मान लीजिए पंद्रह हज़ार बच्चे हैं जो नकल किए हैं, दो लाख बारह हज़ार बच्चों ने पेपर दिया था, पंद्रह हज़ार बच्चे जिसमें नकल किए हैं और आपकी सीटें आठ हज़ार थी, तो अगर इन पंद्रह हज़ार बच्चों को एसटीएफ मानती है कि धांधली हुई है और जो कि आयोग अभी एक्सेप्ट नहीं कर रहा है, आयोग को मानना चाहिए। अगर एसटीएफ इतनी बड़ी संस्था है, स्पेशल टास्क फोर्स गठित की गई है गवर्नमेंट द्वारा और वो जांच कर रही है, तो सिंपल सी बात है धांधली हुई होगी। अगर एसटीएफ कह रही है तो आयोग को मानना चाहिए तुरंत कि हाँ भाई धांधली हुई है, ये रहे इनके एडमिट कार्ड, ये लीजिए, इनको अरेस्ट कीजिए पंद्रह हज़ार लोगों को और इनके ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए। और पंद्रह हज़ार जो लोग पकड़े गए हैं उनके जो सभी के ओएमआर जो है बिना सोचे समझे आपको तत्काल जो है उसको निरस्त कर देना चाहिए और ऐसे बच्चों के ऊपर पाँच से दस साल का प्रतिबंध लगा देना चाहिए कि ताकि वो दोबारा जो है भविष्य में ऐसी गलती ना कर पाएँ और कोई पेपर देने को ना पाएँ, सरकारी नौकरी से वो ज़िंदगी भर के लिए हाथ धो लिया। ऐसी कड़ी कार्रवाई आयोग को करनी चाहिए। लेकिन रही बात पेपर लीक का और पेपर रद्द होने का, तो जहाँ तक मेरा निजी ये विचार है कि मुझे नहीं लगता किसी प्रकार से जो है कि ये पेपर जो है आयोग या सरकार की मंशा है रद्द करने की, क्योंकि लेखपालों की वैसे भी इतनी किल्लत है उत्तर प्रदेश सरकार में, कोई भी योजनाएँ जो सरकार की वो लोगों तक नहीं पहुँच पा रही हैं, ठीक है। और चाहे वो इनकी कोई भी योजना हो, अभी आपने डॉक्टर रागिनी सोनकर का स्पीच सुना होगा, खूब वायरल हुआ है, ठीक है। लोगों का काम है कहना, लोग कुछ तो कहेंगे लेकिन हमें चुप नहीं रहना, इस प्रकार से उन्होंने वही उन्होंने सरकार की जो है जो कमियां बताई कि उनकी पॉलिसी जो ग्राउंड रिपोर्ट पर नहीं पहुंच पा रही हैं, ठीक है। डॉक्टर रागिनी सोनकर ने मुख्यमंत्री को सीधा जो है बोला कि सर आपकी जानकारी में शायद ना हो, इसलिए मैं आपको बता रही हूँ कि आपकी जो पॉलिसीज़ हैं वो ग्राउंड लेवल तक नहीं जा पा रही। भाई जाएंगे कैसे? पॉलिसीज़ को डीएम जो एक्टिवेट करता है वहाँ से, लेकिन पहुँचाता तो छोटा स्तर का लोग, बाबू टाइप का या ग्रुप डी, ग्रुप डी के लोग ना। तो लेखपाल ग्रुप सी का होता है, बाबू का ये पद होता है, और लेखपाल बहुत सारे काम को सरकार की जो पॉलिसीज़ होती हैं वो गांव-गांव घर-घर तक लेखपाल सेक्रेटरी ये लोग पहुंचाते हैं। लेकिन उत्तर प्रदेश में भर्ती हुई ही नहीं है पिछले सात सालों से लेखपाल की, बहुत सारे पद खाली हैं, एक लेखपाल तीन तीन चार चार हलकों का काम कर रहा है। तो इस प्रकार गवर्नमेंट नहीं चाहेगी कि इस भर्ती को करना, मतलब रिजेक्ट करना या री एग्जाम इसका कराना, ठीक है। ये मेरा निजी विचार है, ठीक है, मैं अपने इसको स्वेच्छा से बोल रहा हूँ, किसी के दबाव में नहीं बोल रहा हूँ। बाकी आयोग, मेरा यही विचार है कि आयोग जितने लोगों को पकड़े, एसटीएफ ने जितने को पकड़ा है उसका आयोग उनके एडमिट कार्ड्स, उनके ओएमआर जो है रद्द कर दे, रिजेक्ट कर दे और भर्ती को साफ सुथरी करेगी। और ऐसा करती है तो जो मैंने आपको कट ऑफ बताया था अठहत्तर से उन्यासी के आसपास, उन्यासी जनरल, अठहत्तर ओबीसी डब्ल्यू एस का, तो इससे एक दो नंबर जो है कट ऑफ कम हो जाएगी, मतलब पचहत्तर के आसपास कट ऑफ आ जाएगी अगर पंद्रह हज़ार लोगों को बाहर कर दिया जाता है, ठीक है। तो मेरा यही मानना है कि इन जो जो भी लोग पकड़े गए हैं, बाकी आप लोग जो है ट्वीट कीजिए या जो भी आप लोग कहेंगे, जो भी वीडियो बनाने के लिए मैं आपको सपोर्ट करता हूँ और आपके साथ हमेशा खड़ा हूँ। छोटा चैनल भले ही हूँ लेकिन आप लोग के साथ हमेशा रहूँगा, ये मेरा वादा है आप सबसे, ठीक है। जो लोग पढ़े हैं, ईमानदारी से पेपर दिए हैं, उनका सिलेक्शन ज़रूर होना चाहिए लेखपाल भर्ती में। उनके माँ बाप ने जो सपना देखा है उनको जो है ज़रूर उनके सपनों को पूरा करना है और वो सपना पूरा करने के लिए हम लोग सुचितापूर्वक जो भी आपसे सहयोग हो सके, अगर आपको कोई भी ऐसी जानकारी है कि किसी भी बच्चे के बारे में, तो जो है मुखबरी आप एसटीएफ से गुप्त रूप में कर सकते हैं, उनको मेल कर सकते हैं एसटीएफ पे और गूगल से उनका मेल आईडी ले सकते हैं। जो भी जानकारी आपको है एसटीएफ का सपोर्ट करें, कोऑपरेट करें, ठीक है, और ताकि जितने जल्दी हो सके। अब देखिए परिणाम में तो इससे इसका सीधा सीधा फर्क जो है परिणाम पर पड़ेगा, परिणाम अब विलंब होगा लेखपाल भर्ती का। तो आप लोग अगर किसी की जानकारी में कोई बच्चा पैसा दिया या धांधली किया और नहीं पकड़ा गया तो उसको पकड़वाइए, आप ही लोग का फ़ायदा होगा, क्योंकि जो ईमानदार बच्चे हैं उन्हीं लोग का ताकि सिलेक्शन हो पाएगा। नहीं तो ऐसे पंद्रह हज़ार सीटें खाली चली जाएंगे, फिर नब्बे के नीचे पचासी के नीचे कट ऑफ नहीं रहेगी, सब लोग फिर रोते ही रहना, फिर बाद में ट्वीट करना कि एग्ज़ाम कैंसिल होना चाहिए, कैंसिल होना चाहिए। भाई कैंसिल करना कोई सोल्यूशन नहीं है एग्जाम का, कोई भी एग्जाम हो। ये बताइए टेट का पेपर जो फिर से हुआ है, क्या उसमें धांधली नहीं हुई? बहुत सारे बच्चे ने पेपर पाए, बहुत सारे बच्चों ने एक सौ पैंतीस, एक सौ अड़तीस, एक सौ चालीस, एक सौ पैंतालीस किया है, ठीक है। लेकिन उसमें क्योंकि वो प्राइमरी वो पेट टाइप का पेपर था, जैसे पेट में बहुत सारी धांधली हुई है, तिरानवे चौरानवे नंबर बच्चे लेके आए हैं, तो ऐसा नहीं है। लेकिन जो टारगेट किया जाता है वो सिर्फ मेन एग्जाम को लेके, विपक्ष भी करती है ताकि सरकार की किरकिरी हो सके। आगे चुनाव है 2024 में, प्रधानमंत्री का चुनाव है लोकसभा का, लोकसभा का चुनाव होगा, तो इसके लिए गवर्नमेंट जो है एक्टिव मोड में है, वो नहीं चाहेगी कि कोई सरकार की पॉलिसी ग्राउंड लेवल धरातल पे ना पहुंचे, इसलिए वो लेखपाल का पेपर कैंसिल करना नहीं चाहेगी। मेरा भी यही मानना है कि कैंसिल ना हो, क्योंकि इसके बाद कोई भरोसा थोड़ी ना है कि नेक्स्ट टाइम पेपर कब होगा। वीडियो का पेपर कैंसिल हुआ 2018 के बाद से, ठीक है। वीडियो को आप देखिए, जो है आपको अगली जो हेडलाइन दिखा रहा हूँ, ये वीडियो वाला, ये देखिए, पेपर लीक लखनऊ की कंपनी आरएमएस के सीईओ गिरफ्तार, ये वीडियो वाला मामला है। उसमें उन्होंने लगभग पंद्रह सौ ओ एम आर अंदर से भरवाए थे, इसीलिए इनको गिरफ्तार कर लिया गया। तो बताइए वीडियो का पेपर 2018 में 22-23 दिसंबर को हुआ था, उसके बाद चार साल बीत चुके हैं, लेकिन अभी इसका कोई नोटिफिकेशन नहीं आया है कि इसका पेपर कब होगा कब नहीं होगा। बस बच्चे पढ़े जा रहे हैं, पढ़े जा रहे हैं, कोर्स खरीदे जा रहे हैं। तो ऐसा कोई ये नहीं है कि भैया पेपर कैंसिल हो जाए। मैं तो पेपर कैंसिल के पक्ष में नहीं हूँ, मैं बस एक पक्ष में हूँ कि जो भी बच्चे धांधली किए हैं, रिजल्ट आप छः महीना बाद दो, एक साल बाद दो, उससे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन फ्रेश भर्ती करो, जो बच्चे नकल किए हैं उनको बाहर करो, ठीक है, विद प्रूफ। और जो बच्चे ईमानदारी से पेपर किए हैं, भले उनके सत्तर बहत्तर नंबर हैं, उनका सिलेक्शन होना चाहिए कट ऑफ बनने के बाद, ठीक है। लेकिन ये भर्ती फ्रेश होनी चाहिए और पेपर कैंसिल करना कोई सोल्यूशन नहीं है, कोई हल नहीं है। क्या गारंटी है कि पेपर लेखपाल का फिर से होगा? नहीं होगा। अट्ठारह जिले में पेपर हुआ था, बारह जिले में जो भी हुआ था, फिर से आपका पेपर लीक हो सकता है। तो ये आज की कटिंग था अखबार का, और कुछ मेरे निजी विचार थे मैंने आपसे शेयर किए हैं। जो आपके भी विचार हैं आप भी अपने विचार जो है कमेंट में बता सकते हैं, ठीक है। सॉल्वरों ने क्या किया था कि पेपर के जो सेट थी वो देखिए यहाँ लिखा है एक ही जैसे सेट में सेंधमारी। एसटीएफ की जांच में पता चला है कि सौरभ ने एक ही जैसे सेट संदिग्ध अभ्यर्थियों से उपलब्ध कराए थे। इसमें कई केंद्र व्यवस्थापकों की भूमिका भी संदेह के घेरे में। आयोग ने संबंधित पेट सेट का प्रश्न हल करने वाले अभ्यर्थियों के बारे में जानकारी मांगी है ताकि उनकी स्क्रीनिंग कर मुख्य सरगना तक पहुंचा जा सके। दो सप्ताह से ज़्यादा का समय बीते जाने के बाद भी अभी तक आयोग ने एसटीएफ को आख्या नहीं सौंपी है। तो अभी तक आयोग ने ऐसे कुछ नहीं कहा है, ना कुछ माना है। अब देखते हैं आगे क्या होता है। जो भी अपडेट रहेगी मैं आपको बताऊंगा। ऑफिशियल, अनऑथराइज्ड, अनऑफिशियल कोई समाचार आपको नहीं दूंगा। जो भी ये दैनिक जागरण का कटिंग है, बड़ा पेपर है, इसलिए जो है इसकी कटिंग आपको दिखाया गया। और मेरे जो निजी विचार थे और जो मुझे लगा कि अगर भाई आयोग मानता, अगर अभी तो माना नहीं है, लेकिन अगर आयोग मानता है कि पंद्रह हज़ार लोग धांधली हुई थी तो उनके अभी जो ओ एम आर का जो काम चल रहा है, ओ एम आर स्कैनिंग का, वो रुकवा दे, उन लोगों के बंद करा दे, उनको जेल की सज़ा दे दे और उनको फिर भविष्य में कभी मौका ना मिले। तो फिर ये तो सिर्फ बातें हैं, लंबी लंबी बातें हैं, ऐसा आयोग करता नहीं है। और पेपर जो है जहाँ तक मुझे लगता है तो रद्द अभी नहीं कह सकता कि होगा या नहीं। बाकी आप लोग अपने अपने राय दे सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आपसे आप लोग को चाहिए कोई भी सपोर्ट तो मैं हमेशा सपोर्ट करने के लिए तैयार हूँ। आप लोग चैनल को सपोर्ट करें, सब्सक्राइब कर लें और जो भी आपके कमेंट होंगे उसको पॉजिटिव में पॉजिटिव वे में लूँगा। तो ठीक है, तो मिलते हैं दोस्तों। हम लोग अभी पेट का जो पढ़ रहे हैं मैराथन क्लास, अब आज आपकी जो है विश्व भूगोल की मैराथन क्लास पेट के लिए आएगी। तो सारे पेट की जो क्लासेज है वो प्लेलिस्ट में पड़ी हुई है, आप लोग जाकर देख लीजिए अगर नहीं देखा है। पूरे यूट्यूब के हिस्ट्री में ऐसा मैराथन किसी ने नहीं कराया है। एक घंटे, एक घंटे बीस मिनट, चौवन मिनट, पचपन मिनट में हमने हर क्लास को लिया है। और यहीं से आपके पिछली बार क्वेश्चन आए थे, लेखपाल में क्वेश्चन आए थे, इस बार भी आपके क्वेश्चन यहीं से आए थे, आएंगे। तो ठीक है दोस्तों, इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने मित्रों तक शेयर कीजिए। लेखपाल की जैसी भी कोई बड़ी अपडेट आती है मैं आपको इन्फॉर्म करता हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो वर्ल्ड ज्योग्राफी के पेट मैराथन में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।